आपको अपने जीवन में अपनाने से आपको अपकार रोम सफलता मिलती है जी हाँ दोस्तो हम हर रोजमा गर्जिया देवी जी से आपके और आपके परिवार के कुसलता और सफलता के लिए प्रात्ना करते हैं और उमीद करते हैं आप लोग अपने परिवार के साथ एक अच्छा जीवन यापन कर पाएं दोस्तो आज हम आपको बताने जा रहे हैं किया आपको मनी प्लांट के पौदे में सिर्फ एक ये चीज दबा के रख देनी है और फिर देखिए आप हो जाएंगी रात और रात माला माल जी हैं दोस्तो ये एक गुप दुपाय है गर में बरकत आती है और रुके हुए काम फूरे होने लगते हैं इसी के साथ दोस्तों माता लक्ष्मी को प्रसंद करने के लिए आप चाहें तो सुक्रवार के दिन मनी प्लांट में दूद भी अर्पित कर सकते हैं लेकिन कच्चा दूद अर्पित करने ये वाद ध्यान र लखें तो उसका ध्यान रखें या ध्यान रखेंगी वह हमीशा हरा बरा बना रहें क्योंकि सुखा हुआ मनी प्लांट घर की बरकत को रोकता है और धन्हानी का कारण भी बनता है मनी प्लांट को हमेशा कांच या मिट्टी के गमले या बदलब पौदे जो है इसी उसमें प्राज की बोतल या मिट्टी का गमला ऐसा करने से घर में सकरात्म कूर्जा यानि पॉजिटिविटी आती है मनी प्लांट पे लाल धागा या लाल डिबन बादने के साथ ही मनी प्लांट पर कुम-कुम भी लगा दे सही दिशा का ग्यान होना भी अनिवार रहे हैं मनी प्लांट का भरपूर लाव उठाने के लिए आप मनी प्लांट को अपने घर के दक्षिन पूर दिशा में लगा दे ऐसा करने से भगवान गनेश प्रसंद होते हैं इसी के साथ मनी प्लांट की बेल को कभी नीचे या फिर जमीन पर फैलने ना दें इससे वास्तु दोस पैदा होता है और तरक्की में भी रुकावटे बनती हैं मनी प्लांट को ऐसी जगे रगाएं जो साफ सुत्री हो ऐसी जगे पे लगाने पे ही घर में बरक्कत आथी है जी हा दोस्तो मनी प्लांट के ये कुछ नियम है जिनका आगर आप पार्म करेंगे तो आपको मनी प्लांट से पूर्ण याई भर पूल लाव मिल पाएगा और बहुत फलदाई भी आपके लिए साबित होगा मनी ब्लान रखने से कुछ नहीं होता हर चीज सही से डिसिप्लिन के साथ रखनी जरूरी है यही वो नियम मनी ब्लान के जो आपको देखते देखते अमीर बना देंगे अब हम आप से मिलते हैं अगली वीडियो में जब तक के लिए जय माता दी धन्यवाइब